हे फ्रेंड्स, देखिए बात करने वाले हैं इसमें एलआईसी के बारे में। और एलआईसी ने जैसे ये जो रिपोर्ट आई थी Hindenburg की, उसमें बताया गया है तेईस हज़ार पाँच सौ करोड़ का लॉस हुआ है एलआईसी को। इसकी टोटल वैल्यू थी पहले इन्वेस्टमेंट की छिहत्तर हज़ार आठ सौ चौदह करोड़ और ये घटकर रह गई है तिरपन हज़ार तीन सौ पैंसठ करोड़। साथ ही साथ अंबुजा सीमेंट में भी इसको चौदह सौ चौवालीस करोड़ का नेट लॉस हुआ है पिछले दो दिनों में। तो आप जानने की कोशिश करेंगे कि कहाँ तक ये और गिरेगा और मार्केट में क्या होने वाला है। देखिए मार्केट क्या और भी क्रैश होगा या थोड़ा बहुत अब रिकवर कर सकता है, तो सब देखेंगे। लेकिन उससे पहले यदि आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल पर आप नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ऐसी ही वीडियो हमारे चैनल पर आपको मिलती रहती हैं। और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए। देखिए इस वीडियो में एलआईसी के साथ साथ एसबीआई की भी होल्डिंग हम देखेंगे और सबसे पहले देख लेते हैं एलआईसी की होल्डिंग। तो यहाँ देखेंगे अडानी इंटरप्राइज में है 4.23% की हिस्सेदारी और इसने इन्वेस्ट किया है सोलह हज़ार तीन सौ छब्बीस करोड़। टोटल जो इसको लॉस हो रहा है तीन हज़ार दो सौ अट्ठारह करोड़ का लॉस है इसमें। अडानी पोर्ट का देखें तो अडानी पोर्ट में है 9.14% की हिस्सेदारी, चौदह हज़ार तिरासी करोड़ रुपए इसने इन्वेस्टमेंट इसमें किया हुआ है और अभी जो है तीन हज़ार चार सौ छिहत्तर करोड़ का लॉस कंपनी को हो रहा है अभी कुल मिलाकर। और जो अडानी टोटल गैस है इसमें है 5.96% जो बनता है दो हज़ार चार सौ सॉरी चौबीस हज़ार पाँच करोड़ का इन्वेस्टमेंट और इसमें जो लॉस है चार हज़ार आठ सौ एक करोड़ का, बहुत बड़ा लॉस इसमें है। फिर देखते हैं अडानी ट्रांसमिशन 3.65% का इसमें होल्डिंग है, दस हज़ार दो सौ बयालीस करोड़ रुपए इसमें इन्वेस्ट किए हुए हैं एलआईसी ने और कुल मिलाकर नौ हज़ार दो सौ तैंतीस करोड़ का इसको लॉस हुआ है अभी। अडानी ग्रीन की बात करें 1.28%, तीन हज़ार सात सौ तिहत्तर करोड़ का इसमें इन्वेस्टमेंट और 755 करोड़ का इसको लॉस हो रखा है। तो कुल मिलाकर अगर देखा जाए तो एलआईसी ने छिहत्तर हज़ार आठ सौ चौदह करोड़ इसमें इन्वेस्टमेंट किया हुआ है, लॉस हो रहा है इसको तेईस हज़ार चार सौ उनचास करोड़ का और अब जो वैल्यू इसकी रह गई है वो रह गई है तिरपन हज़ार तीन सौ पैंसठ करोड़ की। यहाँ आप देख लीजिए तिरपन हज़ार तीन सौ पैंसठ करोड़ रुपए की इसकी अब टोटल वैल्यू रह गई है बस। इसी तरह देखिए बात कर लेते हैं अडानी ग्रुप पर टोटल कर्ज की। ये कर्ज जो आपको मैं आंकड़ा दिखा रहा हूँ ये है इकतीस मार्च का 2022 तक। तो यहाँ आप अगर देखें तो जो हमारा कैपेक्स है वो है ग्यारह हज़ार तीन सौ करोड़ का। डोमेस्टिक इन्वेस्टमेंट जो इसमें है वो है ग्यारह हज़ार तीन सौ करोड़ की और सबसे ज़्यादा जो इन्वेस्टमेंट है वो है हमारे पी एस यूज की पच्चीस परसेंट, जिसमें S B I, P N B, Canara bank, ये तीन बड़े बैंक हैं जिन्होंने इसमें पच्चीस परसेंट का कर्ज इसको दिया हुआ है। साथ ही साथ सबसे ज़्यादा जो इन्वेस्टमेंट है जो वो है फॉरेक्स बॉन्ड का और ये है चौवन हज़ार छः सौ करोड़, बहुत बड़ा एक इन्वेस्टमेंट है ये उनतीस परसेंट का। और इन्हीं को ज़्यादातर जो है लॉस हो रहा है, क्योंकि बड़ा इन्वेस्टमेंट इन्हीं का है। तो देखिए, ऐसा नहीं है कि इन लोगों ने भी बिना कुछ रिसर्च करे ही इसमें पैसा लगा दिया होगा। बात करते हैं हम अगर Hindenburg की, तो आपने जो सुना होगा Hindenburg का, देखिए इनका तो हमेशा ही ऐसा है कि ये किसी भी कंपनी पर पहले शॉर्ट सेलिंग कर लेते हैं और इनके कुछ क्लाइंट भी होते हैं, उनको ये रिपोर्ट भेज देते हैं पहले ही, फिर वो भी शॉर्ट सेलिंग कर लेते हैं, उसमें से इन्हें कुछ मार्जिन मिल जाता है। तो ये क्या करते हैं कि शॉर्ट सेलिंग करने के बाद अपनी रिपोर्ट पेश करते हैं और फिर शेयर नीचे आ जाते हैं। लेकिन इस बार देखिए adani से इनका जो पंगा पड़ा है वो adani से पड़ा है और adani पर ये आरोप पहले भी लग चुके हैं। पहले सुचेता दलाल ने सेम जो आरोप हैं ये, ये लगाए थे adani के ऊपर, लेकिन वहाँ भी adani को क्लीन चिट मिल गई थी। और अभी जो ये आरोप हैं ये फिर से adani के ऊपर लगाए जा रहे हैं। फ़र्क इतना है कि पहले जो है एक इंडियन है वो सुचेता दलाल जी, उन्होंने लगाए थे, इस बार अमेरिकी फर्म ने लगाए हैं, लेकिन आरोप सेम है। पहले भी इसमें adani को क्लीन चिट मिल चुकी है, इस बार भी उम्मीद है कि इस बार भी क्लीन चिट adani को मिल जाएगी, क्योंकि अब जो है adani ने भी कहा है भाई हम यूएस कोर्ट जाएंगे। और देखिए Hindenburg ने adani को चुनौती भी दी है कि आप अगर सीरियस हैं तो आप यूएस कोर्ट आइए। तो देखिए अगर adani इसमें केस कर देते हैं तो इन्वेस्टर को एक भरोसा होगा कि हाँ यार कंपनी में कुछ अच्छा है, तभी कंपनी ने वहाँ जाकर केस दायर किया है इनके खिलाफ, और भरोसा बढ़ेगा उनका, फिर से इन्वेस्ट करेंगे और फिर से देखिए मार्केट दौड़ता हुआ दिखाई देगा। कई बार ऐसे आरोप हुए हैं adani के ऊपर पहले भी और अब भी लग रहे हैं हर बार, लेकिन ये ऐसे आरोपों को हर बार पहले से ही नकारते हुए आए हैं। इस बार भी देखिए कहीं ना कहीं यही उम्मीद है कि adani फिर से क्लीन चिट पा लेंगे और फिर से एक अच्छा बिजनेस इनका चल पड़ेगा और फ्यूचर इनका बहुत शानदार है। देखिए साथ ही साथ आज भी इन्होंने एक नए फ्यू-, नए जो इन्वेस्टमेंट है उसकी भी घोषणा इन्होंने की है, जो कि पेट्रोल वगैरह से है। तो ये ऑयल में भी अब आ रहे हैं, पेट्रोल में भी। तो अब कुछ ना कुछ तो अच्छा है, तभी कंपनी ऐसा कुछ कर रही है, डरने वाली बात नहीं है। और देखिए ये है adani का जो adani इंटरप्राइजेज है उसका शेयर होल्डिंग पैटर्न, तो लगभग लगभग तिहत्तर परसेंट तो प्रमोटर्स के पास है ही, साथ ही साथ एफ आई आई भी इसमें इन्वेस्ट किए हुए हैं और डी आई आई तो हैं ही पाँच परसेंट। तो देखिए इतना बड़ा इन्वेस्टमेंट अगर किसी ने किया है, एफ आई आई और D I I, L I C, S B I, ये सब जब इतने बड़े बड़े इन्वेस्टमेंट इसमें कर रहे हैं तो कुछ ना कुछ तो सोच समझ के उन्होंने भी किया होगा। ऐसा तो है नहीं कि उन्होंने भी बिना रिसर्च के ही ऐसे ही इन्वेस्ट कर दिया और लॉस उठा लें, तो ऐसा कुछ नहीं है। ये फिर से देखिए हमें कम बैक करता हुआ दिखाई देगा adani के सारे शेयर, और adani पर जो लगाए हुए आरोप हैं वो कहीं ना कहीं गलत साबित होते हुए दिखाई देंगे। और जब ये गलत साबित होंगे तब देखना कि फिर से मार्केट वहीं खड़ा होगा जहां अभी था दो दिन पहले। तो डरने वाली कोई बात नहीं है। बाकी आपकी इच्छा है, आप सेलिंग करना चाहते हैं कर सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।